पावर स्टार ने ठान लिया अब मां का सपना करेंगे पूरा, चाहे जो हो जाए। उनके सोशल मीडिया पोस्ट ने चढ़ाया सियासी पारा। BJP नहीं दूसरी पार्टी से लड़ेंगे चुनाव, दिया BJP को 440 वोल्ट का झटका। नमस्कार, आप देख रहे हैं Purvanchal live. Power star Pawan Singh आए दिन अपने लोकसभा चुनाव को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। इस पर डेली कोई ना कोई अपडेट्स आती रहती हैं और अभी पवन सिंह ने अपने 2024 के लोकसभा चुनाव लड़ने को लेकर कुछ ऐसा कह दिया है जिसने BJP पार्टी समेत पूरे बिहार में सियासी सरगर्मियां तेज कर दी हैं। दरअसल पवन सिंह ने अपने इंस्टा और एक्स अकाउंट पर एक पोस्ट शेयर किया है जिसमें उन्होंने लिखा है, मैं अपने समाज, जनता जनार्दन और मां से किया हुआ वादा पूरा करने के लिए चुनाव लड़ूंगा। आप सभी का आशीर्वाद एवं सहयोग अपेक्षित है। जय माता दी। जिसके बाद से इन खबरों पर पुष्टि होती दिख रही है जिसमें कहा जा रहा था कि पवन सिंह आरजेडी के टिकट से आरा से चुनाव लड़ सकते हैं, नहीं तो वो निर्दलीय ही अपने होम टाउन की लोकसभा सीट आरा से चुनावी मैदान में उतर सकते हैं। वैसे आपको बता दें, बीते दिनों पवन सिंह ने एक और अपने इंस्टा पर पोस्ट किया था जिसमें उन्होंने लिखा था, जितना भी सही किया गलत लोगों के लिए किया। जिसके बाद से ही ऐसी खबरों का बाजार गर्म हो गया था कि पवन सिंह इनडायरेक्टली अपनी पार्टी BJP को टारगेट कर रहे हैं, जिसने उन्हें पश्चिम बंगाल के आसनसोल से टिकट दिया था। और बस क्या था, इधर पवन सिंह का ये पोस्ट आया, उधर आरजेडी के नेता और कार्यकर्ता पवन सिंह को लेकर नर्म हो गए। अब तो ये साफ होता नजर आ रहा है कि पवन सिंह BJP के टिकट से चुनाव नहीं लड़ेंगे। खैर, इस खबर पर आपकी क्या राय है बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में।
पूर्वांचल लाइव की ऐसी ही लेटेस्ट और चटपटी अपडेट्स और गॉसिप के लिए बने रहिए अपने फेवरेट चैनल पूर्वांचल लाइव के साथ।